सब आज हम करने वाले एक और मास गेनर के डेटेल्स की बात सो गई मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं आय एंटू के मास गेनर की बात सो गई बहुत सारे भाईयों ने इस्टा पर मैसेज किया था कि कैसा यह प्रोड़क है भला कि मैंने इसको यूज नहीं किया बट या इसकी ड नहीं करेगा खैर इस सब चीजों के बारे में हम लोग यहां पर इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो वैसा सबसे पहले आप इस प्रोड़क्त की डेटेल्स है वो देख लीजिए क्या क्या चीज़े और क्या क्या इंग्रीडियों इसके अंदर यूज किये गए है तो गाई अगर मैं कॉम्पनी की बात करूँ तो यह एक इंडियन ब्रेंड है अंलिप्टेड न्यूटरिषण प्रवाइड लिम्टेड जो ममबई में है और सबसे अची बात कि ये एक pure vegetarian product है तो यहाँ पे pure vegetarian product ये मिल जाता है तो guys इसकी basic information की बात करें तो यहाँ पे creatine मिल जाता है 3 gram तक आपको digesting enzymes मिल जाते है बट इसके अंदर multi vitamins आपको नहीं मिलते BCA भी आपको देखने को नहीं मिलता बट यहाँ पे आप एक चीज़ notice करते रहेंगे यहाँ पे toran जो लिखा है न toran बहुत ही अच्छी चीज़ है यह आप मैं यहाँ पे आपको explain नहीं कर साथ है क्योंकि इसके उपर मैं अगर बात करने लगा तो वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी तो आप गूगल पे यहाँ यूटूब के उपर एक बार सर्च कर लेना आपको इसका बारे में सब knowledge मिल जाएगी toran के बारे में अगर हम लोग इसके nutrition मतलब जो इसकी scoop से इसकी बात करूँ तो 100 gram का इसका scoop है जो के अच्छी बात है कि शोटा scoop दिये गए बड़ा बड़ा scoop दिया नहीं गया तो 100 gram की serving होगी तो उसके अंदर जो 10 serving है टोटल एक के लोगी मैं packing की बात कर रहा हूँ तो guys एक serving के अंदर जो 100 gram की है जहाँ पर energy 386 तक है protein यहाँ पर 15 gram तक मिल जाता है carbohydrate 77 gram तक है और sugar यहाँ पर 0 है fiber यहाँ बान पर 4 gram तक है total fat yo 2 gram तक है और guys बाकी यहाँ पर मैंने आपको बता ले कि इसके अंदर digesting enzymes मिल जाते है जो कि एक अच्छी बात है so guys अगर ingredients की मैं बात करूँ तो यहाँ पर ingredients में maltodextrin मिल जाता है इसके अंदर बट अगर आपको sugar का problem है तो फिर भी मैं यह product आपको suggest नहीं करूँगा हला कि sugar जो है zero दीगी है बट फिर भी मैं suggest नहीं करूँगा guys अगर आपको sugar का problem है so guys यहाँ पर maltodextrin इसके अंदर मिल जाते है milk protein concentrate मिल जाता है वेर प्रोटीन आइसोलेट कोकाई और क्रेटिन मोनो हाइडरेट और टोरिन भी इसके अंदर जैसे मैं आपको बताया है कि इसके बारे में google पे सर्च कर लेना यार जाफर वीडियो देख लेना टोरिन के बारे में किलो का गाईज आप देख सकते है 900 रुपे के आसपास आपको मिल जाता है यह था इस प्रोड़क का कुछ डेटेल्स जो मैंने आपके साथ शेर कर दी और यहां पर यूज करने की बात तो मैंने अक्सर ही आपको बोला है कि कोई प्रोड़क बुरा नहीं होता बस उसका यूज आपको करना आना चाहिए बट एक और चीज़ की वो रिजिनल प्रोड़क होना चाहिए क्योंकि फेक बहुत ज़ादा मिल रहे है फेक को छोट देते हैं हम लोग साइड में का ज़रे आपको अरिजिनल प्रोड़क मिल रहा है ना तो आप उसको सही तरीके से यूज करेंगे सही तरीका मतलब यही मैं बहुर रहा हूं कि आप एक अच्छी सी डाइट उसके साथ फॉलो करो तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अगर डाइट फॉलो करने हैं तो मास गेनर लेने की क्या जरूरत है वाई यह अगर आप सोच के चल रहे हो तो बहुत ही रॉंग सोच रहे हो क्योंकि कोई भी मास गेनर कोई भी वेर प्रोटेंग आपकी डाइट के बिना कोई भी असर करने वाला कोई भी फायदा नहीं देने वाला पैसे वेस्ट होने वाले आपके और कुछ नहीं बस आपको पहले अपनी डाइट को क्लीन करना है डाइट अच्छी रखनी है उसके बाद यह सब चीज़ों को एड करके आप उनका जो रिजल्ट है जो असर है जो भी आप ले विवचे लगी तो पीजिए चानल को सब्सक्राइब युकर देना